हलो आज मैं आपसे बात करने वाला हूं ADHD यह बच्चों के बीमारी के बारे में ADHD यह attention deficit hyperactive disorder इसका ऐसा full form है पुरा नाम है यह hyperactive disorder इसमें होता क्या है कि बच्चे जो है वो बहुत ही ज्यादा हीरा excessively energetic हो जाते है रहा अक्सर माता बुता कि एक गउप्लेंट रहती है कि बच्चे नाम हमारा एक जगा बैटतान कुछ सेकंड तक बैठेगा एक जगा पे पेएगाई और फिर यहां से वहां आतेरा चान के मतलम पर चार गहेंगा एक जगवह बैटा नहींמ׮ है मातव हएता की गर्यान कि इस पड़ांगा नहीं कर पाता है ये पढ़ा छेसाइसित लगे होए ऐसा इधर से उदर उदर सीधर खुमेगाए यह बिमारी है यह अक्सर चार से साथ साल के उमर में उभरती है शुरू होती है और करीब करीब साथ से नौ टका बच्चे कुछ ना कुछ मात्रा में इससे एफेक्ट होते है एडिएश्डिय बिमारी से इज्छों में लड़कों में सिंधियि जादा लड़कियों से यह बिमारी दिखते है वैसे इजक़ा होशा रहते मतलब इंट्रिजेंड समसर यह बि लाइश बीइन वाएश्य होशा रहते है मगर वह हो एक जगा बैटनहीं पाते हैं जगा पान्सेंट्राइट नहीं कर तो उनके दिमाग में घुस्ता नहीं है पढ़ाय कुछ भी तो फिर पढ़ाय में पीछे हो जाते हैं यह बच्चों में घुस्ता करना मार्पिट करना कभी वाइलन्स हो जाना माता विता को यह लगता है कि अपना मतलब शुरू शुरू में जैसी विमारी शुरू होती है तो उनको लगता कि अपना बच्चा बहुत एक्टिव है तो कभी उसकी तारिफ भी करते हैं कि हमारा बच्चा कितना काम करता है कितना दुम्धनाम करता है शौरशार करता है उनक कुछ न कुछ गिरा देंगा तोड़ फोड़ कर देगा फिर माबाप बहुत गुसा करेंगे तो पिटाई करेंगे उसकी ऐसा काफी सारा मतलब तकलिफ वाला काम हो जाता है फिर कभी-कभी गाली-गलोज करेंगा बहुत जादा बाते करेंगा तो फिर वो यह बच्चों को डॉक्टर के पास में जल्दी लाते नहीं है मतलब इनको ऐसा लगता नहीं कि यह मांसिक बिमारी है करके माबाप लेके कही ना कहीं घुमेंगे इदर उदर करेंगे फिर आखरी में साइकेट्रिस के पास में वन्हों विकार तग्य के पास में लाते है यह बिमारी का कारण जो अभी तक पूरा पता नहीं है को बोलते की जेनेटिक कारण है जीन्स में कारण है इसका या फिर बोलते की केमिकल लोचा है मतलब ब्रेन में जो केमिकल से उसकी मात्रा कमधिक प्रमाण में होने से यह बिमारी होती है तो यह अलग-अलग है इसका गेमेंट जो है वे कि बच्चों को हम इदी रिलाक्सेशन सिखाते हैं रिलाक्स कैसे करना, एक जगह कैसे बैटना इसके लिए उसको रिवार्ड थेरपी, मतलब कंडिशनिंग उसको करना, जैसा उसको एक जगह बैटना तो उसको कुछना कुछ रिवाड देना, या उसको रिलाक्सेशन सिखाना बच्चे को एक जगा है एक कमरे में बैठने के लिए मतलब वह बैठता है तक कुछ ना कुछ गिफ दी जाएगी या उसके तारीफ करना प्रशौशा करना ऐसा मतलब अलग अलग टेकनिक समुशको सिखाते रहे मतलब सिखा सकते है और माबा आप कोई बता सकते हैं कि इसके बड़ गुस्सा करने से कुछ होता नहीं, मार्पिट नहीं करना, अभी जो दवाईया है, वो दवाईयों में नहीं मिथाइल फेनिडेट नाप की जो गुली है, यह दवाई बहुत अच्छा काम करती है, मतलब 10 मिलिग्राम से लएके 20 मिलिग्राम रोज यह दवाई की मात्रा हम यह देते हैं बच्चों को, तो उसमें काफी अच्छा फायदा होता है, वैसे ही एटोम उक्सेटिन करके अच्छा काम करती है, अच्छा काम करती है, अच्छा मिलिग्राम की गुली आती है, तो गुली दिया तो बच्चा काम डाउन होने में बहुत साहता होता है, मतलब साहता होता है, होता क्या है कि जिनको यह मालूम नहीं है, वो उसको सोने की दवा देते हैं डॉक्टर लोग सोनी की दाने के होता क्या तो धुआ सो जाता है तो सोके फाइदा स्टुれてा यह दया थील्य और यह दुआ झाट, फ्रूल, सब्सक्राइद का काउ म्सलिंग बच्रेशन काुंसिले मेता, इस्ट सिक्कान और देना यह सब हम करते है तो रेम आधु काफी सारा फरक पड़ सकता है उमर के इसाब से भी ये दिरे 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 बच्छे अच्छ हो जाते हैं मगर कुछ बड़े होने के बावजूद भी काफी सारा एक्साइटमेंट में रहते हैं और फिर उनको मांसिक भीमारी हो सकती है तो यह बीमारी का इलाज है आपको यह समझ मैं आप लोगों को पताएगा लोगों को शेर करो यह वीडियो ताकि ऐसे जो बच्चे है उनको सही ट्रीटमेंट मिलके वह बच्चे अच्छे हो जाएगे को थैंक वेडियो ने प्राव जाएगे हैं विलके विल्सेटमेट में आपको यह बीमारी है कर सकताव ने प्राविछा लोगों को दोयों को कि दोगों कर्या है एफ जब्यावारी है।